अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताएंगे सऊदी के लेटेस्ट इंपॉर्टेंट अपडेट। ये वीडियो उनके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट जो लोग अभी सऊदी अरबिया में रहते हैं, क्योंकि सऊदी गवर्नमेंट की तरफ से लगातार नए नए रूल्स लगाए जा रहे हैं। हम आपको बता दें कि अगर आप सऊदी अरब में किसी भी तरीके से किसी भी जगह से किसी भी जगह अपना सफ़र करते हो टैक्सी से, तो आपके लिए एक नया रूल्स बनाया गया है। आप सभी लोग इस रूल के बारे में जान लीजिए। इसके साथ अगर आप टैक्सी ड्राइवर हो तो भी आपके लिए ये रूल्स बेहद इंपॉर्टेंट है। इसके साथ हम आपको बता दें कि अभी एक और नई बीमारी देश में आ चुकी है, इसलिए आपको सावधान और सतर्क रहना है। इसके साथ हम आपको बता दें कि सऊदी में यातायात विभाग की तरफ से कई नए रूल्स भी लागू किए गए हैं। हम सारी जानकारी इस वीडियो में आपको बताएंगे, आप जरूर इस वीडियो को पूरा देखिए ताकि आपको पूरी जानकारी मिल जाए। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हम आपको बता दें कि हम आपको आगे नई बीमारी और नई टैक्सी के रूल्स के बारे में बताएंगे, लेकिन उससे पहले हम आपको एक इम्पोर्टेंट सऊदी के परिवहन विभाग की तरफ से दिया गया उसके बारे में बताते हैं। तो यहाँ पर अभी जो गाड़ी नष्ट हो चुकी है, ऐसी गाड़ी को जो यहाँ पर यातायात विभाग की तरफ से कहा गया, उसके अनुसार कहा गया है कि आप अगर रोड पर रखते हो तो उसको तुरंत हटा लीजिए। अगर कोई भी अपनी गाड़ी का एक तरह से एक साल के लिए नवीनीकरण करता है तो वहाँ पर उसका जो भी चार्ज है वो सौ रियाल है, लेकिन वाणिज्यिक वाहन के लिए दो सौ रियाल है, मोटरसाइकिल के लिए सौ रियाल। और अगर गाड़ी का जो कार्ड है, स्वामित्व कार्ड है, मतलब उसका एक्सपायरी डेट है वो समाप्त होता है और साठ दिन की अवधि के लिए है, तो ऐसे में अगर कोई भी बीच में अपना उसका नवीनीकरण कर लेता है तो उसके लिए कोई भी जुर्माना नहीं बताया गया है। दोस्तों, आगे सऊदी के यातायात विभाग की तरफ से कहा गया है कि अगर इकसठवां दिन आ जाता है तो ऐसे में आपके ऊपर हंड्रेड रियाल का जो जुर्माना लगाया जाएगा और हर साल आपके ऊपर हंड्रेड रियाल का जो जुर्माना लगाया जाएगा। हम आपको बता दें कि अभी जो लोग अपनी गाड़ी एक तरह से मरम्मत करना चाहते हैं या सही करवाना चाहते हैं तो उनके लिए छूट दिया गया है, उन पर कोई भी जुर्माना नहीं लगाया जाएगा। और हम आपको बता दें कि यहाँ पर सिर्फ दो हज़ार बाईस में ही कुछ वाहनों के लिए छूट दिया गया है। दोस्तों, आगे सऊदी के अबसार के ट्विटर अकाउंट के माध्यम से एक व्यक्ति ने पूछा कि हमारे कार का प्लेट नंबर नहीं है, ऐसे में क्या हम अभी राहत का फायदा ले सकते हैं? तो ऐसे में सऊदी के यातायात पुलिस की तरफ से बताया गया कि खराब वाहन जिसके प्लेट नंबर नहीं है उनके एक वर्ष के भीतर उसका जो सिस्टम है उसे रद्द कर दिया जाता है और ऐसे में आपको तुरंत अपना जो भी प्लेट नंबर है उसकी गुमशुदगी की रिपोर्ट पुलिस स्टेशन में देना चाहिए। और हम आपको बता दें कि अगर कोई भी विदेशी है और वो अपनी गाड़ी कुछ इस तरह से नाम पर रखता है तो ऐसे में उसको या तो बेचना होगा या तो वो अपने नाम से हटाकर दूसरे नाम जो है करता है, तभी उसका अंतिम निकास वीजा जारी किया जाएगा। तो ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट जानकारी है, अगर आप सऊदी अरब में कार रखते हो तो आपको ध्यान रखना है। दोस्तों अगली अपडेट एक बेहद इंपॉर्टेंट अपडेट है। सऊदी अरब में लगातार एक ना एक दिन एक वीडियो वायरल हो रहा है। ऐसे में हम आपको बता दें कि सऊदी के असीर के अल मुजरदा अस्पताल में एक सऊदी नागरिक ने नर्स को प्रताड़ित करते हुए एक सोशल मीडिया पर अभी वीडियो वायरल हुआ। मतलब जो हमलावर है उसने नर्स को मारा और आगे जो है यहाँ पर उसने काफ़ी ज़्यादा टॉर्चर किया। यहाँ पर नर्स का जो फिंगरप्रिंट है वो टेस्टिंग और फाइल वितरण विभाग में तैनात किया गया है। आगे कहा गया है कि घटना तब हुई जब नर्स को इमरजेंसी वार्ड में बुलाया गया और ड्रिप हटाने के लिए कहा गया, लेकिन नर्स तुरंत इमरजेंसी वार्ड में नहीं पहुंच सकी और स्थानीय नागरिक ने गुस्से में आकर नर्स को प्रताड़ित किया, मतलब मारा। सूत्रों के अनुसार कहा गया है कि नर्स का जो रिकॉर्ड हो पिछले 10 साल के लिए बेहतर देखा गया है, इसलिए सूचना मिलते ही पुलिस हमलावर को तुरंत गिरफ्तार कर लिया है और सोशल मीडिया पर काफ़ी ज़्यादा लोगों ने गुस्सा जाहिर किया। खालिद अल रशीद नाम के एक यूजर्स ने नर्स को प्रताड़ित करने की वजह से उसके खिलाफ कार्रवाई भी करने की मांग की। आगे सऊदी के स्वास्थ्य मंत्रालय ने चेतावनी दी कि स्वास्थ्य कर्मियों के खिलाफ अपमानजनक या शारीरिक हिंसा के परिणाम स्वरूप 10 साल तक की जेल, 10 लाख रियाल का जुर्माना हो सकता है। मतलब अगर आप सऊदी अरब के अंदर कुछ इस तरह से गलती करते हो, स्वास्थ्य मंत्रालय की किसी भी कर्मचारी के खिलाफ कुछ भी गलती करते हो, मतलब मारते हो या कोई भी ऐसी गलती करते हो या छेड़खानी करते हो, तो आपके खिलाफ कुछ इस तरह से कार्रवाई की जा सकती है। इसलिए आपको ऐसी कोई भी गलती नहीं करना है। दोस्तों अगली अपडेट सऊदी के वाणिज्य मंत्रालय की तरफ से कहा गया है कि अभी सऊदी अरब के अंदर जो मुर्गी के अंडे हैं, मतलब एक सर्वेक्षण के अनुसार बताया गया है कि जो माध्यम आकार के अंडे मुर्गी के हैं वो एक टोकरा 15 से 16 रियाल में उपलब्ध है, जबकि बड़े आकार के अंडे एक टोकरा 17 से 18 रियाल में। और यहाँ पर बताया गया है कि जो जंबो का एक टोकरा है 1920 रियाल में अभी मिल रहा है। बाजार में 1000 ग्राम चिकन की कीमत, मतलब यहाँ पर जो कीमत है वो 17 से 18 रियाल बताया जा रहा है। तो यह एक बुरी अपडेट है और सभी लोगों के लिए चेतावनी जारी किया गया है सऊदी अरब के अंदर, और काफ़ी तेजी से इसको लेकर अभी हैशटैग भी वायरल हो रहे हैं। दोस्तों अगली अपडेट सऊदी में जितने भी ड्राइवर हैं उन सभी लोगों के लिए है, क्योंकि ये अपडेट सऊदी के यातायात विभाग की तरफ से कहा गया है कि फुटपाथ पर अगर आप गाड़ी चलाते हो या सड़क किनारे आप गाड़ी चलाते हो तो ऐसे में यह कानून का उल्लंघन है। इसके साथ हम आपको बता दें कि अगर आपको इमरजेंसी होती है तो ऐसे में यातायात विभाग की तरफ से कहा गया है कि आप सड़क पर अपनी गाड़ी पार्क कर सकते हो, लेकिन आपको गाड़ी चलाने के लिए कोई भी आदेश नहीं है। सऊदी के असीर ट्रैफिक पुलिस की तरफ से कहा गया है कि एक मोटरसाइकिल सवार को अभी गिरफ्तार कर लिया गया है, जिसका वीडियो सोशल मीडिया पर भी वायरल हो रहा है। ये काफ़ी तेज़ी से गाड़ी चला रहा था और ये उल्लंघन करते हुए देखा गया और राहगीर को खतरे में भी पड़ते हुए देखा गया। इसलिए अभी जो पुलिस है उसने इसको गिरफ्तार करके आगे यातायात प्राधिकरण को सौंप दिया है। दोस्तों, अगली अपडेट आपके लिए बेहद इंपॉर्टेंट है। अगर आप किसी भी देश में रहते हो, क्योंकि ये अपडेट भारतीय अधिकारियों की तरफ से दी गई है। यहाँ पर कहा गया है कि 26 लोग नए टमाटर इन्फ्लुएंजा वायरस से संक्रमित हो चुके हैं, जिसमें कुछ भारतीय राज्य के बच्चों के बीच व्यापक रूप से अभी यह वायरस फैल रहा है। केरल के पूर्वी शहर में दिखाई देने के बाद में इसकी पुष्टि की गई है और कहा गया है कि लक्षणों में समानता के बावजूद नई बीमारी कोरोना वायरस के बीच कोई संबंध नहीं है। यानी जिसमें पाँच साल से अधिक उम्र के बच्चे हैं उसमें त्वचा पर टमाटर जैसे छाले शामिल हैं। और आगे कहा गया है कि इसमें टमाटर के फूलों में बताया गया है कि बुखार, त्वचा में जलन, निर्जलीकरण, दाना, व्यापक दर्द, जोड़ों में सूजन, मतली, ऐंठन, छींकना, नाक बहना, इस तरह के जो है रोगी में फैलने के संक्रमण देखने को मिले हैं। दोस्तों, सऊदी की अगली अपडेट एक बेहद इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये अपडेट सऊदी के जद्दा प्रांत के नागरिकों और निवासियों की तरफ से कहा गया है कि अभी इन दिनों किराए में उच्च कीमत देखने को मिली है। मतलब यहाँ पर जो किराया बताया गया है उसके साथ इन सभी लोगों को तीन हजार रियाल का बीमा भी देना होगा, साथ में मतलब बीमा की मांग भी कर रहे हैं। अगर आप सऊदी अरब में एक वर्ष के लिए एक रूम लेते हो तो यहाँ पर आपको पच्चीस हजार रियाल देना होगा। तीन रूम के लिए पैंतीस हज़ार, चार के लिए चालीस और पाँच के लिए पचास, मतलब पाँच से अधिक है तो वहाँ पर पचास हज़ार रियाल आपको देना होगा। इसके साथ हम आपको बता दें कि अभी जो किराएदार हैं उन्होंने भारी मात्रा में शिकायत दर्ज कराई है। दोस्तों, अगली अपडेट एक बेहद इंपॉर्टेंट है। अगर आप सऊदी अरब के अंदर अपना कोई भी सफ़र करते हो तो, क्योंकि ये अपडेट इसलिए इंपॉर्टेंट है, अगर आप सऊदी अरब के अंदर अपना सफ़र करते हो और ऐसे में आपका जो टैक्सी चालक है मतलब ड्राइवर है वो अपने गाड़ी के अंदर मीटर नहीं चलाता है, तो ऐसे में आपका अधिकार है, आप जो है पैसा ना देकर जो है एक तरह से सफ़र कर सकते हो। यानी टैक्सी चालक को अब जो है अपना मीटर संचालित करना होगा, बताना होगा कि हम कितने मीटर तक, कितने किलोमीटर तक आपको लेकर गए हैं, उसके हिसाब से वो भुगतान होगा। इसके अलावा ये भी कहा गया कि सभी टैक्सी चालक अब एक वर्दी जो है पहनेंगे और इलेक्ट्रॉनिक भुगतान का जो भी सामान है उनको रखना होगा। मतलब अगर आपके पास कार्ड है या ऑनलाइन का सिस्टम है, वो सारा कुछ टैक्सी चालक को रखना होगा। अगर इसके अलावा आपको कोई दिक्कत होती है तो आप तुरंत +919110655753 के माध्यम से टैक्सी चालक से जुड़ी जानकारी ले सकते हो और अपना हक ले सकते हो। इसके अलावा आप जो है शिकायत भी कर सकते हो। दोस्तों, टैक्सी के अंदर और भी कुछ सुविधाएं दी गई हैं जो आपके लिए इम्पोर्टेंट है, जैसे कि इलेक्ट्रॉनिक भुगतान और जो भी आपका इंटरनेट है वो आपको फ्री मिलेगा और यहाँ पर एक पहचान है स्क्रीन मिलेगी, एक कैमरा रहेगा, परिवहन गेट, ट्रैकिंग उपकरण भी रहेगा और बिल प्रिंटिंग भी उनके पास रखना अब जरूरी कर दिया गया है। इसके साथ हम आपको बता दें कि अगर कोई भी टैक्सी चालक पाँच वर्ष से अधिक कार्य करता है तो वहां पर आगे एक तरह से उसके लिए कोई अपडेट नहीं दिया गया, लेकिन यहां पर कहा गया है कि अगले बारह जुलाई तक टैक्सी ड्राइवर और यात्री परिवहन आवेदन के लिए जो वर्दी है वो पहनना होगा। मतलब बारह जुलाई के बाद में आपको टैक्सी पर अगर टैक्सी चलाना है तो ऐसे में आपको एक वर्दी पहनना होगा और गैर स्थिति में अनुपालन में चालक पर जुर्माना भी लगाया जाएगा। मतलब अगर आपके पास जो वर्दी है वो नहीं होती है तो ऐसे में आपके ऊपर जुर्माना भी लगाया जा सकता है।